गाइज आप लोग इस दुनिया का कोई सा भी टीवी परचेज कर लो, उस टीवी से जो साउंड आउटपुट मिलता है ना वो बिल्कुल भी काम का नहीं रहता। आपको एक होम थिएटर परचेज करना ही पड़ेगा। ऑल्सो आप साउंड बार भी परचेज कर सकते हो, बट फॉर दिस वीडियो मैं आपको होम थिएटर्स बताने वाला हूँ, बिकॉज एक तो वो कॉस्ट इफेक्टिव होते हैं, आपको कम कॉस्ट में ना ज्यादा आउटपुट दे देते हैं साउंड का, एंड बेस के मामले में होम थिएटर से ज्यादा बेटर कोई चीज नहीं होती। सो अगर आप एक होम थिएटर परचेज करना चाहते हो एंड आपका बजट फाइव थाउजेंड रुपीज है, तो इस वीडियो में मैं आपको पंद्रह से भी ज्यादा होम थिएटर्स को साइड बाय साइड कंपेयर करने के बाद एंड कुछ को पर्सनली यूज करने के बाद पांच ऐसे बेस्ट होम थिएटर्स बताने वाला हूँ जो डेफिनेटली आपको ना काफी ज्यादा वैल्यू ऑफर करते हैं। अब देखो अंडर पांच हजार रुपए में आपको two point one channel, four point one channel and five point one channel तीनों टाइप के होम थिएटर्स मिलते हैं एंड मैं तीनों टाइप के बता दूंगा। बट ये जो चैनल्स है ना ये डिसाइड नहीं करते किस होम थिएटर से आपको कैसी परफॉर्मेंस मिलने वाली है। उसके लिए तो आपको या तो हम जैसे लोगों पर विश्वास करना पड़ेगा या खुद मंगा के चेक कर लो। बाकी don't worry, I will not break your trust. Let's start the video. Video की शुरुआत होती है नंबर फाइव से, जहां पर हमें देखने को मिलता है ज़ेब्रोनिक्स की तरफ से इनका 5.1 चैनल होम थिएटर। यहां पर आपको 5.2 इंचेस का सब वूफर देखने को मिल जाता है एंड आपको पांच थ्री इंचेस के सैटेलाइट स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं। इन टोटल जो होम थिएटर है ना वो 95 वॉट्स का आरएमएस आउटपुट देता है आपको। इस होम थिएटर के अंदर आपको ऑलमोस्ट सारे फीचर्स मिलेंगे, लाइक ब्लूटूथ देखने को मिल जाता है, बट जो ब्लूटूथ वर्जन है वो 5.0 आता है। ऑक्स सपोर्ट मिल जाता है, यूएसबी पेन ड्राइव आप इसमें लगा सकते हो, वायर्ड माइक इनपुट के लिए या कैरियोके के लिए आपको 6.3 mm का पोर्ट भी देखने को मिलता है। तो आपका विचार है कैरियोके चलते हुए गाने का, वो काम भी कर सकते हो आप। सामने की तरफ एलईडी डिस्प्ले एंड सारे के सारे बटन कंट्रोल्स मिल जाएंगे। राइट साइड में आपको सब वूफर ड्राइवर देखने को मिल जाता है। सो, जिसका बजट कम है अराउंड चार हजार रुपए के आसपास, बिकॉज इसका जो प्राइस है चार हजार रुपए, इस बजट रेंज में आपको 5.1 चैनल स्पीकर चाहिए, इस वाले को चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर 100% वॉल्यूम करने के बाद आपको थोड़ा बहुत डिस्टॉर्शन देखने को मिलेगा। हाँ, 90% वॉल्यूम तक काफी बढ़िया परफॉर्म करता है ये, कोई दिक्कत वाली बात। Now guys here comes the fourth one, जो कि आपको एलजी की तरफ से X boom bass blast home theatres देखने को मिलते हैं। अब गाइस ये जो स्पीकर है ना आपको 40 वॉट का आरएमएस प्रोवाइड करता है, 2.1 चैनल स्पीकर है, बट लिटरली जो ज़ेब्रोनिक्स वाला है ना उससे ज्यादा रिच साउंड ऑफर करता है, भले ही इसका आरएमएस कम हो। 100% वॉल्यूम पर भी आपको डिस्टॉर्शन देखने को नहीं मिलता। यहाँ पर जो बेस है वो काफी ज्यादा बढ़िया निकल के आता है, तो हाई बेस होने के बाद भी जो वोकल्स हैं वो बिल्कुल क्लियर ही सुनाई देते हैं हमें। बाकी यहाँ पर भी आपको ऑक्स का support, USB, SD card and Bluetooth देखने को मिल जाएगा। अगर आपको कॉम्पैक्ट साइज में एक ऐसा स्पीकर चाहिए जिसमें दिखावा ना हो एंड वैल्यू आपको काफी ज्यादा ऑफर करे, देन एलजी की तरफ से ये वाले रिकमेंड करता हूं मैं आपको। ऑल्सो यहाँ पर एफएम रेडियो वगैरह वो सब भी मिल जाता है। सामने की तरफ आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी एंड उसके नीचे सारे बटन्स हैं, विद रिमोट आता है। तो इन शॉर्ट गाइस जिसको सिर्फ साउंड से मतलब है, उसको साउंड एकदम रिच मिले, कोई भी डिस्टॉर्शन वगैरह इस टाइप की चीज नहीं देखने को मिले, ये वाला home theatre definitely checkout करना। प्राइस की बात करूं तो फोर थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज के आसपास इसका प्राइस है। वैसे सारे होम थिएटर्स की जो बेस्ट बाइंग लिंक्स है डिस्क्रिप्शन में दे दी है, जाके चेकआउट कर सकते हो आप।
Now guys here comes the third one जो कि आपको फिलिप्स की तरफ से मिल जाता है। फिलिप्स का ऑडियो ये वाला वेरिएंट। अब ये जो स्पीकर है ना, सेम वही आरएमएस आपको देता है 40 वॉट की, जो आपको एलजी दे देता है। बट अगर आपको चाहिए एक्सपीरियंस सराउंड साउंड का, लाइक पीछे से भी आवाज आए, तो आप 5.1 चैनल में इस वाले होम थिएटर को चेकआउट कर सकते हो। दोनों ही होम थिएटर्स अपने आप में बेस्ट परफॉर्म करते हैं। फिलिप्स के इस होम थिएटर में भी आपको ब्लूटूथ, यूएसबी, ऑक्स, एफएम वगैरह सब मिलेगा। 40 वॉट का साउंड आउटपुट है, पांच सैटेलाइट स्पीकर्स हैं छोटे वाले, एंड जो डेडिकेटेड इसका सब वूफर है उसके अंदर आपको 15 वॉट का आरएमएस मिलता है। बाकी 5-5 वॉट के स्पीकर्स आते हैं। इन माय ओपिनियन 5.1 चैनल लेना है तो फिलिप्स वाला ले लेना, बट अगर आपको 2.1 चैनल चाहिए, लाइक सामने से ही साउंड चाहिए ज्यादा, तो आप एलजी वाला ले सकते हो, वहाँ वोकल्स में दिक्कत नहीं होगी। Now guys here comes the second one. ये आपको OBAGE की तरफ से HT-101 वुडन फिनिश में आने वाले स्पीकर्स मिल जाते हैं। यहाँ पर जो कंप्लीट लुक है ना पूरे होम थिएटर का, वो वुडन फिनिश में आता है। सबवूफर एंड इंक्लूडिंग स्पीकर्स, थोड़ी क्लासिक सी फील देता है आपको। ब्लूटूथ, ऑक्स, एफएम सब चीजों का सपोर्ट मिल जाएगा एंड ऑप्टिकल इनपुट भी मिल जाता है पीछे की तरफ। बाकी भाई वॉल्यूम बेस ट्रेबल के लिए पीछे इसमें आपको कंट्रोल्स दिए हुए हैं एंड आगे की तरफ भी कुछ बटन्स वगैरह हैं टू कंट्रोल होम थिएटर। यहाँ पर जो साउंड आउटपुट है वो आपको 65 वॉट्स का देखने को मिलेगा एंड ट्रूली ये होम थिएटर आपको नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस देगा। आपका जो रूम का साइज है अराउंड 200 स्क्वायर फीट्स के आसपास है, देन इसका मैक्सिमम आउटपुट आप निकाल सकते हो। बेस के साथ साथ जो वोकल्स की या फिर लिरिक्स की क्वालिटी है वो भी काफी बढ़िया निकल के आती है इस होम थिएटर। प्राइस की बात करूं तो ये होम थिएटर मिलेगा 5100 रुपीज में। तो एट नंबर टू आप इस वाले को चेकआउट कर सकते हो, लेकिन रुक जाओ, अभी जो होम थिएटर बताने वाला हूँ लास्ट, ये इन सारे होम थिएटर्स को डेफिनेटली फेल कर देता है इन परफॉर्मेंस, इन बिल्ड क्वालिटी, जो साउंड का एक्सपीरियंस है सबको फेल कर देता है इंक्लूडिंग फीचर्स। ये आता है OBAGE की ही तरफ से, इनका न्यूली लॉन्च्ड होम थिएटर। अब मैं आपको पहले ही बता दूं, इस वीडियो के स्पॉन्सर्स आप हो, ये वीडियो OBAGE की तरफ से बिल्कुल भी स्पॉन्सर नहीं है। OBAGE का ये जो न्यूली लॉन्च्ड स्पीकर है Classic-6 वेरिएंट आता है, जहां पर आपको दो मॉडल्स बताने वाला हूं मैं। एक आता है 2.1 चैनल में, एक आता है 4.1 चैनल में। अब 2.1 एंड 4.1 चैनल में सिर्फ दो स्पीकर्स बढ़ते हैं, बाकी सारा कुछ सेम आता है, same feature, same sound output, सब कुछ सेम है। खैर मैं रिकमेंड करूंगा 4.1 वाला, तो उसी के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले इसके लुक की बात करूं तो एकदम ही प्रीमियम लुक देखने को मिलती है आपको क्लोथ फिनिश के अंदर। तो लुक आपके लिए बहुत ही ज्यादा मैटर करती है ना, देन ये वाला डेफिनेटली चेकआउट करना। यहाँ पर आपको ब्लूटूथ 5.3 देखने को मिलता है जो किसी में नहीं मिलता। ऑप्टिकल इनपुट का सपोर्ट इसमें भी आता है, USB, FM and aux input भी आता है। साथ ही साथ ये होम थिएटर आता है HDMI ARC के साथ में। अब HDMI ARC port ना इतने लो बजट होम थिएटर्स में आता नहीं है, बट OBAGE के इस होम थिएटर में मिल रहा है आपको। बाकी FM वगैरह भी मिल जाता है आपको, रिमोट कंट्रोल मिल जाएगा। In look, in features and in sound definitely सबसे बढ़िया निकल के आता है।
120 वॉट का आपको साउंड आउटपुट मिलेगा 4.1 चैनल में एंड 100 वॉट का मिलता है 2.1 चैनल में। अब यहाँ पर आपका प्राइस भी मैटर करता है। 2.1 चैनल जो होम थिएटर है, अगर आपको सामने ही रखना है होम थिएटर, पीछे से सराउंड साउंड नहीं चाहिए तो आप 2.1 चैनल के साथ जा सकते हो। वो आपको 4300 400 रुपीज के आसपास कॉस्ट करता है। बट जो 4.1 चैनल है वो 120 वॉट का साउंड आउटपुट देता है एंड अराउंड साढ़े पांच हजार रुपए के आसपास कॉस्ट करता है। इन सेल्स एंड ऑफर्स लगा के आप उसको पांच हजार रुपए में आराम से ले सकते हो। तो गाइस इन शॉर्ट अगर आपको अपने पैसे की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो नंबर वन पे जो OBAGE का Classic-6 बताया इस वाले के साथ जा सकते हो, नहीं तो सेकेंडली OBAGE का वुडन स्पीकर ले सकते हो अगर वुडन फिनिश चाहिए, बट साउंड ज्यादा चाहिए, साउंड आउटपुट मैक्सिमम चाहिए, क्लियर वोकल्स चाहिए तो जो नंबर वन है वो ले लेना। बाकी तो साउंड इतना नहीं चाहिए, ब्रांड वैल्यू ज्यादा चाहिए तो LG Philips में से ले सकते हो, Zebronics वो लोग ले सकते हैं जिनको 5.1 चैनल होम थिएटर चाहिए। बाकी तो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, नीचे कमेंट्स में बताओ इनमें से कौन सा होम थिएटर आप परचेज करने वाले हो या ऑलरेडी कर चुके हो। और हाँ, अगर आपका budget कम है तीन हजार रुपए के आसपास तो होम थिएटर की ये वाली वीडियो चेकआउट कर लेना। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी ही किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।